हेलो एवरिवन आप देख रहे हैं वीके न्यूज और मैं हूँ आपकी होस्ट और दोष शिल्पा गुपता टेलिवीजन का सबसे चर्चित और विबादी शो बिग बॉस एक बार फिर से धमाल मचाने वाला है जी हाँ इस शो को लेकर रोज कोई न कोई खबर सामने आती ही रहती है इसी बीच बिग बॉस तेरा से जुड़ी एक खबर सामने आई है पिछले सीजन में अनुप जलोटा और जसलीन मतारू की बे मेल जोड़ी ने खूब दमाल मचाया था तो आपको बता दे कि इस बार भी शो में तड़का लगाने अनुप जलोटा की वापसी हो रही है लेकिन जनाब इस बार उनके साथ जसलीन नहीं बलकि भायजान की सबसे करीब दोस कट्रीना कैस होंगी इस बाद को खुद अनुप जलोटा ने एक इंटर्वियू में बताया है बता दे अनुप जलोटा ने बिग बॉस में आकर खूब सुर्खया बटोरी थी एंट्री के वक्त वो और जसलीन मतारू कपल बन कर आये थे दोनों ने एक दूसरे को डेट करने की बात करी थी बिग बॉस के घर में ये सब बोता दे जसलीन के पिता भी काफी भड़क गए थे हालकि बाद में जब अनुप जलोटा घर से बाहर आये तो नोंने कहा कि जसलीन उनकी फिर शिश्या है और दोनों के पिश म्यूजिकल रिलेशन है बता दे हाली में एक इंट्रव्यू में अनुप जलोटा ने बिग बॉस 13 को सलमान खान संग पोस्ट करने की बात की है उन्होंने कहा मैं बिग बॉस के घर में जा रहा हूँ मैं सलमान खान के साथ शो को होस्ट भी कर सकता हूँ जब अनुप जलोटा से पूछा गया कि इस साल किस जोड़ी के साथ वो शो में एंट्री करेंगे जवाब में अनुप जलोटा ने कर्टीना कैफ का नाम लिया आपको बताजी कि हाल ही में अनुप जलोटा ने अपना नया म्यूजिक वीडियो के सरिया बालं रिलीज कर दिया था इस वीडियो को बिग बॉस की ही चर्ची चहरे दीपक ठाकुर और सोमी खान पर फिल्म आया गया है दीपक और सोमी दोनों ही बिग बॉस 12 का हिस्सा रहे थे शो में दीपक ने सोमी को प्रपोस भी किया था आपके क्या राय है अनुप जलोटा की इस नई जोड़ी के बारे में क्या अनुप जलोटा कर्टीना स्काइट के साथ वाक्के में एंट्र करने वाले है हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें और देखते रहें बीकेडियो शुक्रिया